हिन्दुस्तान में लोग बीमारी से ज़्यादा बहम से मर जाते हैं। अगर किसी बीमारी का को, कोई बीमारी आ जाती है किसी बीमारी का कोई प्रकोप आ जाता है उस बीमारी के प्रकोप से ज़्यादा बहम से मर जाते हैं। ये हम लोगों की फितरत है। अगर कहीं पे कोई दुर्घ कोई घटना हो रही होगी तो वहाँ पे जाके वहाँ पे भीड़ मचा देंगे वहाँ को हवा बना देंगे आ, और अपनी मौत को खुद ही आमंत्रण देते हैं। और तिल का ताड़ बनाने में हम लोग माहिर हैं हम लोगों की फितरत है ये। किसी भी बात को छोटा सा बड़ा कर देना। अगर कोई बीमारी है तो उसको हवा बना देना और हम उस बीमारी से या उस घटना से मरे ना पड़े अपनी अपने बहम से हम ज़्यादा मर जाते हैं बजाय उस बीमारी से मरने के। और बजाय हम उस बीमारी का ध्यान से सुन के उसका समाधान निकालने के बजाय उसके उस उसके बहम में वो ज़्यादा उलझ जाते हैं और नतीजा होता है कि उसका नुकसान हमें भुगतना पड़ता है। जिस तरह से आजकल कोरोना वायरस का प्रकोप चल रहा है, इसको खासकर इसको चाइना की देन बताया जा रहा है कि चाइना से आया है और इस कोरोना वायरस ने दुनिया के सभी देशों को अपनी चपेट में लिया है और हिंदुस्तान में भी उसके मरीज़ पाए गए हैं, उसके लक्षण पाए गए हैं इसके मरीज़ हिंदुस्तान में भी पाए गए हैं। तो मैं यही कहूँगी कि इस इसको हवा बनाने से ज़्यादा या इसका इस बहम पालने से ज़्यादा ये सही रहेगा कि हम इस इस से सावधान रहें, सतर्कता बरतें और इसका रास्ता निकालें। पढ़ें इसको हर जगह पे आजकल आ रहा है इसको किस तरह से हम इसको इसमें हमें सावधानी बरतनी चाहिए बजाय हमें बहम बना के तिल का ताड़ बना के अपने लिए खुद परेशान बिना मतलब की परेशानी पैदा करें। बीमारी का तो इलाज है, बहम का कोई इलाज नहीं, नहीं होता है। नतीजा है हमें फिर उसका खामियाजा गलत ही भुगतना पड़ता है। इसलिए मैं कहूँगी कि इससे ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। आग आ गई तो आ गई, अब आ रही है, लेकिन हमें उसका उसका रास्ता निकालना चाहिए। जिस तरह से आ, कहा जा रहा है कि इसमें चिकन मटन इन सब चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। सार्वजनिक जगह पे जो है हर किसी से हाथ नहीं मिलाना चाहिए क्योंकि यह वायरस फैल रहा है। जिनको ज़रूरत से ज़्यादा दो चार दिन से ज़्यादा अगर खांसी बुखार जुकाम रह रहा है तो उन्हें अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए क्योंकि ये कोरोना वायरस के लक्षण हो सकते हैं हो सकते हैं। तो इससे इसके लिए उन्हें डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो ऐसी इस तरह से ऐसे मरीजों से थोड़ा दूर रहना चाहिए। हर किसी हर किसी से हाथ मत मिलाओ सार्वजनिक स्थानों पे कहीं पे भी नहीं और हर जगह पे छूना भी नहीं चाहिए ताकि वो कीटाणु हमारे घर तक आएँ और हमारे खाने पीने में तक हमारे शरीर हमारे अंदर तक हमारी सांस के द्वारा हमारे अंदर तक पहुँचे। और हो सके तो मास्क पहन के चलो बाहर ताकि कोई भी लोग छींके या खांसे वो वो कीटाणु भी हम तक ना पहुँचे। और जितने दफ़े भी हम घर बाहर से घर में आते हैं बहुत ज़रूरी है कि किसी कीटाणुनाशक साबुन से आप बार बार हाथ धोएँ।
जितने दफ़े भी हम बाहर से आते हैं, उतने दफ़े हम हाथ हाथ धोएँ, क्योंकि वायरस है फैलता है। हम किसी से हाथ मिलाएँ, कहीं पे हम हाँ गंदी जगह पे हाथ लगा दें तो हम उतने दफ़े अपने हाथ धोएँ। बजाय डरने के या घबराने की सावधानी से, सतर्कता से हर चीज़ का समाधान है। और बहम पालने से या किसी चीज़ को हवा बनाने से अच्छा है, उसका हम रास्ते ढूंढें, सतर्क, सतर्कता बरतें और सुरक्षित रहें। यही यही रास्ता है, बजाय कि बहम से या हवा बनाने से। थोड़ा सा सावधानी बरतें, थोड़ा सतर्क रहें और सुरक्षित रहें। नमस्कार।